नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं अब तक की बड़ी खबरों को। Sushant Singh Rajput के पिता KK Singh ने रिया चक्रवर्ती के खिलाफ मामला किया दर्ज। Sushant Singh Rajput के गुजरे हुए डेढ़ महीने से ज्यादा का समय होने के बाद उनके पिता ने अपने बेटे को इंसाफ दिलाने की मुहिम शुरू कर दी है, जिसके तहत उन्होंने पटना के राजीव नगर थाने में मामले को दर्ज करवाया है। साथ ही उनकी कथित गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती को भी निशाने पर लिया है। मिली जानकारी के अनुसार छब्बीस जुलाई को Sushant Singh Rajput के पिता कृष्ण किशोर सिंह द्वारा Patna Police को लिखित शिकायत में रिया चक्रवर्ती समेत उसके पूरे परिवार का नाम शामिल किया गया है। उन्होंने सुशांत को पूरी तरह से अपने कब्जे में करने की बात कही है। उनके बैंक अकाउंट को भी रिया चक्रवर्ती ही मैनेज करती थी। पिता ने साफ तौर पर कहा है कि सुशांत के रुपए भी रिया ने गबन कर रखे हैं और सुशांत पर वह दबाव बनाकर रखती थी। डीएसपी और दरोगा कानून की बारीकियों से लेकर लेंगे योग और प्राणायाम की सीख। डीएसपी इंस्पेक्टर और दरोगा को चुस्त दुरुस्त रखने के लिए सेवाकालीन प्रशिक्षण को लेकर नया खाका तैयार किया गया है। इस प्रशिक्षण के दौरान जहां सभी डीएसपी इंस्पेक्टर और दरोगा को नए नए कानून को लेकर जानकारी दी गई है, वहीं तनाव से मुक्त जीवन के लिए योग भी सिखाया जाएगा। बिहार पुलिस अपने अफसरों को दिए जाने वाले ट्रेनिंग के लिए पूरी तरीके से तैयार करने की कोशिश कर रही है और हर तरह के कोर्स को तैयार करने में जुट गई है। जल्द ही इस पूरे कार्यक्रम का अंतिम रूप दे दिया जाएगा। अधिकारियों की माने तो प्रोन्नति का लाभ लेने के लिए प्रशिक्षण पास करना अनिवार्य कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार यह अड़तालीस कार्य दिवस का प्रशिक्षण होगा और इसे सेवाकालीन प्रशिक्षण के नाम से जाना जाएगा। आज इंटरनेशनल टाइगर्स डे पर वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या पहुंची है पचास के पार। बिहार के वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या बढ़ती जा रही है, जिसका खुलासा आज टाइगर्स डे पर किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में रॉयल बंगाल टाइगर की संख्या 50 के पार पहुंच गई है। 2019 में हुई बाघों की गणना में इसकी जानकारी साझा की गई है। अधिकारियों की माने तो व्याघ्र परियोजना के निदेशक हेमंत रॉय ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही यह भी बताया है कि 2019 में कराई गई बाघों की गणना से संबंधित रिपोर्ट भारत सरकार के राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण देहरादून के भारतीय वन्यजीव संस्थान को भेज दी गई है। आंकड़ों के अनुसार व्याघ्र परियोजना में बाघों की संख्या में वृद्धि हुई है। साल 2018 में हुई गणना के अनुसार इकतीस बाघ और नौ शावक मौजूद थे। इस बार बारह शावक का जन्म हुआ है और व्याघ्र परियोजना से करवाया गया है। हालांकि बाघों की बढ़ती संख्या को देखते हुए वन विभाग ने अपनी खुशी जाहिर की है। इस बार सादगी के साथ मनाया जाएगा Gandhi Maidan में स्वतंत्रता दिवस समारोह। बिहार में बेकाबू हो चुके कोविड नाइन्टीन के माहौल को देखते हुए सरकार ने इस साल स्वतंत्रता दिवस समारोह को सादगी के साथ मनाने का आदेश जारी किया है। मिली जानकारी के अनुसार कोविड नाइन्टीन को देखते हुए पंद्रह अगस्त को कार्यक्रम में आमजनों का प्रवेश को इजाजत नहीं दी गई है। आम लोग वर्चुअल मोड के तहत इस कार्यक्रम को देखेंगे। इतना ही नहीं, हर साल की भांति इस साल अलग अलग विभागों द्वारा निकाली जा रही झांकियों की झलक भी नहीं दिखेगी। पंद्रह अगस्त को Gandhi Maidan में होने वाले कार्यक्रम पर भी कोविड नाइन्टीन का असर साफ तौर पर देखने को मिलेगा। श्रम संसाधन विभाग के छब्बीस सौ पदों पर निकाली गई फर्जी बहाली का हुआ खुलासा। बिहार में श्रम संसाधन विभाग में फर्जी बहाली निकालने की खबर सामने आई है। मिली जानकारी के अनुसार सचिवालय और बिजली विभाग में फर्जी बहाली निकालने के बाद एक बार फिर से बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के छब्बीस सौ पदों को लेकर बहाली निकाली गई है, जिसको लेकर छात्रों ने एक गलत वेबसाइट भी साझा की है, जिसमें पाँच सौ आवेदन शुल्क जमा करने की बात कही गई है। जो वेबसाइट बनाया गया है उसमें असली और लोगों को भरोसा दिलाने के लिए सीएम Nitish Kumar डिप्टी सीएम और श्रम संसाधन विभाग के मंत्री की फोटो भी लगाई गई है। इस बारे में श्रम संसाधन विभाग के मंत्री विजय कुमार सिन्हा ने बताया है कि विभाग में ऐसी कोई एजेंसी नहीं है और न ही विज्ञापन निकाला गया है। मामले की जांच करवाई जाएगी, साथ ही शातिरों के खिलाफ सख्त से सख्त कदम भी उठाया जाएगा। बिहार में कोविड 19 के साथ आई बाढ़ की वजह से 26 लोगों की गई जान। कोविड 19 की वजह से लगातार बिहार में जान गंवाने वालों की संख्या बरकरार है। वहीं अब बाढ़ ने भी लोगों को अपनी चपेट में लेना शुरू कर दिया है। आपदा विभाग की तरफ से जारी किए गए जानकारी के अनुसार मंगलवार को बाढ़ और पानी भरे गड्ढे में डूबने की वजह से छब्बीस लोगों की जान चली गई है। मुजफ्फरपुर में हुए विभिन्न मामलों में नौ लोग डूब गए हैं। पूर्वी चंपारण में बाढ़ के पानी से डूबने और अलग अलग जगह पर ग्यारह लोगों की जान चली गई है। वहीं समस्तीपुर और दरभंगा में तीन तीन लोगों की जान जाने की खबर सामने आई है। जान गंवाने वालों के प्रति मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अपनी शोक संवेदना व्यक्त की है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अस्पतालों में व्यवस्था की निगरानी करने के लिए विशेष टीम गठित करने की कही बात। बिहार में बेकाबू हो चुके कोविड 19 के मामलों को देखते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar लगातार एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं और यही कारण है कि अब मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने मुख्य सचिव को निर्देश देते हुए कोविड 19 पर नियंत्रण के लिए हर जिले में अस्पतालों की व्यवस्था की निगरानी के लिए डेडिकेटेड टीम के गठन का आदेश जारी किया है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar के अनुसार यह सुनिश्चित करेगी कि मरीजों के आने के बाद उन्हें किसी प्रकार की कोई परेशानी हो रही है या नहीं। इसके लिए मुख्यमंत्री ने मंगलवार को मुख्य सचिव दीपक और बाढ़ की स्थिति की समीक्षा की है। साथ ही कोविड 19 से संबंधित कई सारे दिशा निर्देश भी दिए हैं। आज बर्थडे स्पेशल पर हम बात करेंगे बिहार के इंजीनियर रह चुके मानस बिहारी वर्मा और अभिनेत्री सोनल झा की। बिहार से निकले मानस बिहारी वर्मा भारतीय एरोनॉटिकल साइंटिस्ट थे। उनका जन्म बिहार के दरभंगा जिले में उनतीस जुलाई 1943 को हुआ था। मानस बिहारी वर्मा ने लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट तेजस बनाने में अपनी अहम भूमिका निभाई थी। 2018 में उन्हें इस काम के लिए पद्मश्री अवार्ड से भी नवाजा गया था। इतना ही नहीं, उन्हें scientist of the year award से भी पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने नवाजा था। वहीं बिहार से निकली अभिनेत्री सोनल झा ने अपने अभिनय से अपने पूरे परिवार के साथ साथ पूरे बिहार का नाम भी रोशन किया है। सोनल का जन्म उनतीस जुलाई 1971 में राजधानी पटना में हुआ था। सोनल झा को उनके लिपस्टिक अंडर माई बुरखा के किरदार के लिए बखूबी पहचाना जाता है। बिहार में बाढ़ प्रभावितों को इस हफ्ते दिए जाएंगे छह हजार रुपए। बाढ़ प्रभावितों की मदद के लिए बिहार सरकार ने अहम कदम उठाया है, जिसके तहत बिहार में बाढ़ग्रस्त इलाके में प्रभावित परिवारों को सरकार की तरफ से छह छह हजार रुपए देने की प्रक्रिया इसी हफ्ते से शुरू करवाए जाने का फैसला सुनाया गया है। राहत शिविर में ही प्रभावितों की सूची बनाई गई है। सरकार की तरफ से जारी किए गए आदेश के अनुसार सभी प्रभावितों को नकदी के साथ जिनका घर, कपड़ा और बर्तन का भी नुकसान हुआ है, उन्हें इसी हफ्ते पैसा मिलने लगेगा। आपदा प्रबंधन ने प्रभावितों की सूची को अंतिम रूप देना शुरू कर दिया है। साथ ही फसल और पशुओं को नुकसान की जानकारी मिलने के बाद प्रभावितों को इन मदों में भी सहायता दिए जाने का आश्वासन दिया है। बिहार में अभी ग्यारह जिले बाढ़ से काफी ज्यादा प्रभावित है, जिसमें सीतामढ़ी, शिवहर, सुपौल, किशनगंज, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, खगड़िया, सारण, पूर्वी व पश्चिमी चंपारण का नाम शामिल है। Patna AIIMS में कोविड 19 वैक्सीन का दूसरे चरण का ट्रायल शुरू। कोविड 19 के बेकाबू बढ़ रहे मामलों के बीच थोड़ी राहत भरी खबर सामने आई है। पहले चरण के सकारात्मक परिणाम आने के बाद आज से Patna AIIMS में दूसरे चरण की शुरुआत की जा रही है, जिसके तहत Patna AIIMS के अधीक्षक डॉक्टर सी एम सिंह ने बताया कि पहले फेज में जिन उनचालीस लोगों पर कोविड 19 के वैक्सीन का ह्यूमन ट्रायल किया गया था, अभी सभी लोग स्वस्थ हैं। दो सप्ताह पूरा होने के बाद वैक्सीन के दूसरे फेज का ट्रायल शुरू हो रहा है। किसी में भी कोई साइड इफेक्ट नजर नहीं आया है। उनतीस और तीस जुलाई के बीच होने वाले ह्यूमन ट्रायल के दूसरे चरण के लिए चौदह लोगों का मेडिकल टेस्ट करवाया जा चुका है।
उन्होंने अभी अभी यह भी बताया है कि पहला रिस्पॉन्स काफी अच्छा रहा है। वैक्सीन के पहले डोज से Patna AIIMS में 375 लोगों पर ट्रायल करने का टारगेट रखा गया है, जबकि दूसरे डोज के लिए 750 लोगों पर ट्रायल करने का लक्ष्य रखा गया है। प्राइवेट स्कूल और कोचिंग संस्थान के शिक्षकों के साथ आई रालोसपा। रालोसपा के प्रदेश मुख्य प्रवक्ता अभिषेक झा ने कोविड 19 के माहौल में शिक्षा व्यवस्था की बदहाल हो रही स्थिति को देखते हुए अपना कदम आगे बढ़ाया है, जिसके तहत अभिषेक झा ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन जैसी स्थिति की वजह से पूरा विश्व फिलहाल प्रभावित है और इसका व्यापक असर भारत तथा बिहार प्रदेश में भी देखने को मिल रहा है। अर्थव्यवस्था पर भी इसका बुरा प्रभाव देखने को मिला है और लगभग हर प्रकार के उद्योग से प्रभावित हो चुके हैं। सबसे ज्यादा प्रभावित सरकारी और प्राइवेट शिक्षण संस्थान हुए हैं, क्योंकि मार्च महीने से ही लगातार यह संस्थान बंद आ रहे हैं, जिसके तहत उन्होंने कहा कि शिक्षा व्यवस्था को क्षेत्र में हालात दयनीय होती जा रही है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar को शीघ्र अतिशीघ्र कोई कदम उठाना चाहिए। इसके तहत क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए सरकार जल्द से जल्द आर्थिक पैकेज का इंतजाम करे, साथ ही साथ अन्य सुविधाएं भी उपलब्ध करवाए। Tejashwi Yadav के नेतृत्व पर भाजपा द्वारा उठाए गए सवाल का रालोसपा ने दिया जवाब। बिहार में कोविड 19 और बाढ़ की परिस्थिति के बीच लगातार विधानसभा चुनाव की तैयारियां भी देखने को मिल रही है। वहीं बयानबाजियों का सिलसिला भी जारी है। इसी क्रम में भाजपा द्वारा Tejashwi Yadav के नेतृत्व पर उठाए गए सवाल को लेकर बयानबाजी एक बार फिर से शुरू हो गई है। मिली जानकारी के अनुसार भाजपा प्रवक्ता निखिल आनंद ने कहा कि नेतृत्व को लेकर महागठबंधन में विवाद बरकरार है, जिस पर रालोसपा प्रवक्ता अभिषेक कुमार ने कहा कि महागठबंधन में कोई विवाद नहीं है। महागठबंधन एनडीए के नेताओं के हिसाब मांगेगा, इसलिए वो भ्रम की स्थिति पैदा करना चाहते हैं। जनता उनके बहकावे में आने वाली नहीं है। इस बार के विधानसभा चुनाव में इनका सत्ता से जाना तय है। देश में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या पहुंची 15 लाख के पार। देश में कोविड 19 का आंकड़ा 15 लाख के पार पहुंच गया है। मिली जानकारी के अनुसार बीते 24 घंटे में 48,513 नए मामलों की पुष्टि की गई है, जबकि 24 घंटे में 768 लोगों की जान जा चुकी है। इसके साथ ही जान गंवाने वालों का आंकड़ा चौंतीस हजार दो सौ चौवालीस पर पहुंच गया है। वहीं 10 लाख मरीज ठीक होकर घर वापस लौट चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए जानकारी के अनुसार देश में अभी कोविड नाइन्टीन से पांच लाख नौ हजार चार सौ सैंतालीस एक्टिव मामले। वहीं भारत में कुल मिलाकर चौंतीस हजार दो सौ चौवालीस मरीजों की जान जा चुकी है। वहीं नौ लाख अट्ठासी हजार उनतीस लोग इससे रिकवर कर चुके हैं। इसी क्रम में प्रभावित राज्यों की बात करें तो महाराष्ट्र में बीते 24 घंटे में 7,717 मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद राज्य में प्रभावितों की कुल संख्या दो लाख तेईस हजार दो सौ सत्ताईस पर पहुंच गई है। फिलहाल एक लाख चौवालीस हजार छह सौ चौरानवे लोगों का इलाज जारी है। राजधानी दिल्ली में कोविड नाइन्टीन के बढ़ते माहौल के बीच सकारात्मक परिणाम देखने को मिल रहा है। बीते चौबीस घंटे में दिल्ली में एक हजार छप्पन मामलों की पुष्टि की गई है। इसके साथ ही रिकवरी रेट अट्ठासी दशमलव तीन तीन फीसदी दर्ज किया गया है। स्टुअर्ट ब्रॉड के टेस्ट में 500 विकेट पर Sachin Tendulkar ने किया ट्वीट। इंग्लैंड के स्टुअर्ट ब्रॉड ने टेस्ट क्रिकेट में 500 विकेट अपने नाम कर लिया है। 500 विकेट अपने नाम करने वाले स्टुअर्ट ब्रॉड दुनिया के चौथे तेज गेंदबाज बन गए हैं, जिसके बाद Sachin Tendulkar समेत तमाम दिग्गजों ने उन्हें सोशल मीडिया पर बधाई दी है। Sachin Tendulkar ने ब्रॉड के लिए एक ट्वीट किया है, जिसमें काफी ज्यादा उसे पसंद भी किया जा रहा है। सचिन की तरफ से किए गए ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि इंग्लैंड को उनकी शानदार सीरीज जीत के लिए बधाई। जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि स्टुअर्ट ब्रॉड की चाल में अलग बात है, वो मिशन के साथ उतरे थे। 500 टेस्ट विकेट लेने पर उन्हें बधाई, शानदार उपलब्धि। Sachin Tendulkar के अलावा Ricky Ponting, Adam Gilchrist, Courtney Walsh समेत कई दिग्गजों ने भी स्टुअर्ट ब्रॉड को उनकी इस उपलब्धि पर बधाई दी है। बाढ़ प्रभावितों की मदद के लिए आगे आए प्रियंका चोपड़ा और निक जोनस। बाढ़ प्रभावितों की मदद के लिए बॉलीवुड अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा और निक जोनस आगे आए हैं। मिली जानकारी के अनुसार बॉलीवुड अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा और निक जोनस दोनों ने राहत कार्य के लिए असम के लिए दान करने के बाद बिहार के लिए भी दान किया है, जिसकी जानकारी उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया से साझा की है। प्रियंका चोपड़ा ने ट्विटर पर कहा है कि उन्होंने बचाव कार्य हेतु असम और बिहार के बाढ़ राहत संगठनों को सहायता राशि भेज दी है। इतना ही नहीं, उन्होंने अपने फैंस को भी मदद के लिए डोनेशन देने की बात कही है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि भारत में मानसून ने देश के कई हिस्सों में भारी परेशानी बढ़ा रखी है। बिहार राज्य जहां मैं पैदा हुई हूं, वहां लगातार बारिश के चलते बाढ़ आ गई है। असम की तरह यहां भी लोग प्रभावित हैं और कई लोग विस्थापित हो चुके हैं। उन्हें हर संभव मदद की जरूरत है जो हम कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोविड नाइन्टीन के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए क्या बिहार में इकतीस जुलाई के बाद भी लॉकडाउन लागू किया जाना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार के अब तक की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। साथ ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे नए यूट्यूब चैनल नॉन स्टॉप खबरों को सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद।